हम्म। जैसा कि आपको दिख रहा है कि हम बात कर रहे हैं क्वाड्रेटिक की और बात कर भी रहे थे क्वाड्रेटिक की। हमने quadratic equation बताया था कि दो डिग्री का इक्वेशन जो होता है वो क्वाड्रेटिक कहलाता है। आवाज़ आ रही ना? <clears throat> दो डिग्री का इक्वेशन क्वाड्रेटिक कहलाता है और उसको सॉल्व करने के तरीके हमने बताए थे। कौन सा मेथड बताया था? By factor method, factorisation method से उसको सॉल्व करना है। आज हम बात करेंगे बाय मेकिंग PERFECT SQUARE। दो मेथड आज हम बताएंगे, बाय मेकिंग PERFECT SQUARE और बाय फार्मूला। तो देखिए, हम बात करेंगे quadratic equation by method of completing the square, by making PERFECT SQUARE, making PERFECT SQUARE। PERFECT SQUARE का मतलब होल स्क्वायर आपको लिखना है। अब जरा समझिएगा, जैसे कोई इक्वेशन ऐसी लिखी हो a x square plus b x plus c is equal to zero, आपको इसको PERFECT SQUARE में बदलना है। आवाज आ रही ना मेरी? देखो, PERFECT SQUARE बनाने का तरीका मैं आपको बता दूं, सावधान, थोड़ा सा सावधान हो जाइएगा। हो गए सावधान? देखो, एक्स स्क्वायर और एक्स के टर्म लिखे रहने दो, लिख दिया, और एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है ना उसको वन कर दो, एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को वन कर दीजिएगा। अच्छा, अलग अलग बुक में अलग अलग मेथड है। ये कांस्टेंट को उधर ट्रांसफर करना चाहते हैं, आप इस कांस्टेंट को उधर ट्रांसफर कर दो पहले तो a x square plus b x is equal to minus c. आपने क्या किया, सबसे पहले जिस टर्म में एक्स नहीं था उसको ट्रांसफर कर दिया, ठीक है। अब देखिए, इसके कोफिशिएंट को वन करिए, एक्स स्क्वायर के साथ क्या करें कि इसका कोफिशिएंट वन हो जाए, तो dividing by a, dividing both side by a, dividing both the sides by a करो, यह आएगा x square plus b upon a x is equal to minus c upon a. यहां तक बात समझ में आ गई होगी। अब थोड़ा सा सावधान हो जाइए, बस जरा इन दोनों टर्म को देखिए। देखो यहां प्लस लिखा हुआ है, यहां प्लस है ना, जरा देखो जरा, ये x प्लस समथिंग का होल स्क्वायर है।
मुझे समथिंग नहीं मालूम, ये x प्लस समथिंग का होल स्क्वायर लिखा हुआ है, मतलब ये x प्लस समथिंग का होल स्क्वायर लिखा है, समथिंग मुझे नहीं मालूम है फिलहाल, ठीक है। अगर मैं इसका होल स्क्वायर खोलता हूं तो क्या आएगा, एक्स स्क्वायर प्लस समथिंग का स्क्वायर प्लस, आगे ऐसी चीज लिखिएगा ये बी अपान ए आ जाए, तो two into b upon a x into something. ये बताओ जरा सब समझिएगा, यहां बी अपान ए है, है ना, बी अपान ए एक्स है, तो यहां किस चीज का स्क्वायर कर दें कि बी अपान ए यहां पर आ जाए। फिर समझिएगा थोड़ा सा, बस यहीं पर कंफ्यूजन की स्थिति यहां पर क्रिएट हो रही है। देखो ध्यान से, आप जब a प्लस बी का होल स्क्वायर करते हो तो आता है a square plus b square plus two a b, ठीक है। देखिए एक्स स्क्वायर लिखा हुआ है प्लस बी हमको मालूम नहीं है का होल स्क्वायर, यानी एक्स, सॉरी क्या लिख रहा हूं, ये एक्स प्लस समथिंग का होल स्क्वायर लिखा हुआ है, मुझे हमको समथिंग हमको नहीं मालूम है। इसको जब खोलेंगे तो आएगा एक्स स्क्वायर प्लस समथिंग का square plus two into x into something. अब देखो जरा ध्यान से, हमको एक्स के साथ क्या लाना है, बी अपान ए। यहां पर क्या लिख दें कि बी अपान ए आ जाए, बी अपान ए लिख देंगे तो टू भी तो यहां लगा हुआ है, यहां तो टू आ नहीं रहा है, यानी कि यहां अगर हम बी बाई टू ए लिख दें तो एक्चुअली में ये यही चीज लिखी है कि नहीं लिखी है, बी अपान ए एक्स। तो ये जो समथिंग आपने लिखा है ये क्या चीज है, बी बाई टू ए है प्लस का नहीं है, यानी इसको हम x plus b by two a का स्क्वायर लिख सकते हैं। मेरी बात सुनिएगा, वो, वो ठीक है, इस टर्म को हम भूल जाओ, इन दोनों को देखो पहले आप। अगर आप x plus b by two a करेंगे तो ये टर्म आएगा और ये टर्म आएगा कि नहीं आएगा, ये दो टर्म आएंगे। अच्छा, इसको खोलेंगे तो एक्स्ट्रा क्या आएगा, इसको खोलोगे तो एक्स्ट्रा आएगा x square plus b by two a का square plus two into x into b by two a, two two cut जाएगा तो एक्स स्क्वायर यहाँ पे आ रहा है, बी बाई ये वाला टर्म यहाँ पे आ रहा है, ये एक्स्ट्रा हो गया ना, तो ये वाला चीज ऐड कर दें यहाँ पर हम, और ये ही चीज सेपरेट कर दें, चलेगा। सेम चीज हम यहाँ पर ऐड किए जा रहे हैं, या तो दोनों तरफ ऐड कर दो या एक तरफ ऐड करोगे तो सब्ट्रैक्ट भी करना पड़ेगा। समझ आ रही बात? तो आप क्या करेंगे, आप कहेंगे एडिंग बोथ द साइड्स। तरीका देखिए क्या होता है, एक्स का कोफिशिएंट क्या है यहां पर, इसको आधा कर दीजिए, इसको हाफ करिए, कितना आएगा? हाँ, बी बाई टू ए हो जाएगा। तो इसका स्क्वायर आप ऐड कर दीजिए। तरीका क्या होता है कि जो भी x का कोफिशिएंट होता है, वो तो मैंने समझाने के लिए लिखा है यहाँ पर, देखो यहाँ बी बाई टू ए आ रहा है, जो भी x का कोफिशिएंट होता है उसके हाफ को दोनों तरफ प्लस कर देते हैं, ठीक है। तो इधर क्या हो जाएगा, इधर हो जाएगा x square plus b by a x plus b by two a का होल स्क्वायर इधर ऐड कर दिया, is equal to minus c by a पहले से था, plus b by two a का स्क्वायर इधर प्लस कर दिया। समझ में आया बी बाई टू ए क्यों लिखा हमने? ये थोड़ा टेक्निकल चीज है, समझने की कोशिश करिएगा। बी बाई टू ए हमने क्यों लिखा, समझ में आया? अब देखिए, अगर इसको ध्यान से देखें तो ये लिखा है एक्स स्क्वायर, पहले समझ लीजिए बाद में लिखिएगा, x square plus b by two a का whole square plus two into x into b by two a, यही तो रिजल्ट आएगा। तो इसको लिख सकते हैं आप x plus b by two a का whole square is equal to, इधर कैलकुलेट करो जरा, इसको खोलेंगे तो आएगा minus c by a plus b square by four a square. तो इसको जब आप लिखेंगे x plus b by two a का होल स्क्वायर, इधर आएगा आपका एलसीएम ले लो फोर ए स्क्वायर, तो आएगा b square minus four a c upon four a square. अब इसका स्क्वायर हटाना है आपको, तो क्या हो जाएगा, इधर स्क्वायर रूट आ जाएगा। तो जब इसका स्क्वायर हटाओगे तो आएगा x plus b by two a is equal to plus minus under root b square minus four a c upon four a square. और जब x की वैल्यू निकालोगे तो ये b बाई टू ए उधर जाएगा, तो इसको पहले लिख दो minus b by two a plus minus under root b square minus four a c upon four a square. ये x की वैल्यू निकली, ठीक है। ये कौन सा मेथड हो गया, by making it perfect square. अब जरा थोड़ा समझिएगा, ये जो फोर ए स्क्वायर है रूट के बाहर निकल आएगा, क्या बन जाएगा ये टू ए। तो इसको लिख सकते हैं minus b plus minus under root b square minus four a c whole upon two a. Actually में यही आपका श्रीधराचार्य का फार्मूला है। जब फार्मूला अप्लाई करेंगे तो same will be the Shridharacharya formula. तो इसी को हम कहते हैं श्रीधराचार्य, वो बाद में कहेंगे। फिलहाल हमारा मेथड है बाय मेकिंग perfect Square. तो perfect Square बनाना समझ में आ गया।
क्या करना है, सबसे पहले एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को वन कर देना है, कर दिया आपने। जो भी एक्स का कोफिशिएंट हो, जो भी एक्स का कोफिशिएंट हो उसको हाफ कर दीजिए, जो भी हो, और जो आया उसका होल स्क्वायर कर दीजिए, उतना दोनों साइड में प्लस कर दीजिए। अगर एक ही साइड कर रहे हो तो उतना ही प्लस करोगे, इतना ही माइनस करोगे, ठीक है। इसे नोट करिए, फिर हम बात करें। अगर आपसे कहा जाएगा बाय कंप्लीटिंग द स्क्वायर, तब आप ये मेथड लगाएंगे। अगर आपसे कहा जाए सॉल्व इट, तो there is no need to apply this method. लेकिन आगे चल के आप मैथमेटिक्स पढ़ेंगे, पढ़ेंगे ही, पसंद होगी आपको अगर, तो वहाँ पर आपको एक इंटीग्रल पढ़ाया जाएगा, कंसेप्ट, कंसेप्ट उसका टेक्निकल है, तो वहाँ पर ये मेथड बताया जाएगा, तब वहाँ कहा जाएगा कि आपको टेंथ में पढ़ाया गया होगा, फिर आप कहेंगे नहीं हमें नहीं पढ़ाया गया। लड़के चीटिंग कर देते हैं। कोई नया टीचर आता है, कहते पुराने वाले ने पढ़ाया नहीं था कुछ, वो तो आप हैं साहब बहुत अच्छे, वो तो बिल्कुल बेकार थे, आप पढ़ा दीजिए, ऐसा बोलते हैं लोग, ठीक है। हाँ, तो वो फिर मैं यही रिकॉर्डिंग सुनाऊंगा उनको कि देखिए भाई साहब ये बताया गया था इनको, झूठ बोलते हैं। नोट करिए इसको, हैं। देखिए ध्यान से, पहला क्वेश्चन मैं ले रहा हूँ, this is of R D Sharma, x square minus four root two x plus six is equal to zero. इन्होंने कहा सॉल्व द इक्वेशन, आपको सॉल्व करना है, यानी सॉल्व का मतलब you have to find the value of x, x की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। हमने अभी क्या बताया कि x के टर्म को छोड़ करके रेस्ट को उधर ट्रांसफर कर दीजिए। चलिए कर दीजिए, x square minus four root two x is equal to minus six. आप कहेंगे ना करें तो मत करिए, जब बाद में क्वेश्चन निकालोगे तब ट्रांसफर करना पड़ेगा, ट्रांसफर तो करना ही पड़ेगा ना। अब जरा देखिए, क्या एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन है इसमें? तो अभी भी डिवाइड करोगे क्या? बोले नहीं, डिवाइडिंग बाई वन, स्टेप तो पूरे होने चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। एक्स का कोफिशिएंट क्या है? माइनस फोर रूट टू, तो किससे क्या करोगे? इसका हाफ कर दीजिएगा, adding both the sides by किस, क्या ऐड करोगे? माइनस टू रूट टू का स्क्वायर, ये ऐड कर दोगे, ठीक है। We get तो यहाँ क्या हो जाएगा, x square minus four root two x, ये प्लस एट हो जाएगा, और इधर भी माइनस सिक्स प्लस एट। ये किस चीज़ का स्क्वायर लिखा हुआ है? एक्चुअली देखिए, अगर मैं यहाँ पर माइनस टू रूट टू का स्क्वायर ही लिख देता तो A square plus B square plus two A B, देखो या तो यहाँ अब वैसे कंफ्यूज हो जाएंगे आप, एट ही लिखो। ये क्या चीज़ लिखी हुई है, ये x minus two root two का स्क्वायर लिखा हुआ है, और उधर क्या लिखा हुआ है, x square plus two root two का स्क्वायर और ये माइनस का, ठीक है। इधर क्या लिखा हुआ है, टू। तो जब स्क्वायर हटाओ, अब चूंकि आपने यहां पर होल स्क्वायर कर दिया है, इसी को कहा जाता है कंप्लीटिंग द स्क्वायर, इसी को कहा, कहा जाता है बाय मेकिंग perfect Square, ठीक है। ये स्क्वायर हटाइए, जब स्क्वायर हटाएंगे तो आएगा x minus two root two is equal to plus minus under root two. तो x की वैल्यू क्या आएगी, plus minus under root two plus two root two, ये वाला प्लस टू रूट टू। अब चूंकि दो साइन है यहां पर, taking positive sign, taking positive sign, तो आएगा x की वैल्यू आएगी root two plus two root two, तो x की वैल्यू आएगी थ्री अंडर रूट टू। तो एक तो ये वैल्यू हो गई, और नेगेटिव साइन लेंगे तो आएगा x is equal to minus root two plus two root two, x will equal to root two. तो these are two values you have got by making perfect square. समझ में आई बात? वहां भी दो वैल्यू आती है ना, तो एक बार प्लस, वही हमने यहां भी किया प्लस माइनस। देखिए हम इसको शिफ्ट ना भी करते, हम एक बार पॉजिटिव वैल्यू लेते फिर शिफ्ट करते तभी वही वैल्यू आती, क्योंकि ये तो अल्टीमेटली माइनस का है, उधर जाके प्लस में हो ही जाता है, ठीक है। अब जरा क्वेश्चन और लेते हैं एक, इसमें अगर लिख करके आएगा, हमने क्या कहा, अगर लिख करके आएगा बाय मेकिंग perfect Square, तब आप अप्लाई करेंगे ये रूल। देखिए second question, method is the same, x आपसे जब कहा गया बाय मेकिंग perfect Square बोला गया है ना, उन्हें मालूम है ये मेथड आपको आगे दिक्कत क्रिएट करेगा, इसलिए सिखाया जा रहा है आपको। यहां पर एक्चुअली में क्वेश्चन सॉल्व करना नहीं सिखाया जा रहा है, यहां पर आपको Perfect Square बनाना सिखाया जा रहा है, ठीक है, क्योंकि आगे कॉम्प्लिकेशन क्रिएट करेगा ना ये।
Two x square minus seven x plus three is equal to zero. इसको एक मिनट का समय देते हैं, आप लगाइए, फिर हम लगाए, फिर आप चेक करिए उसको। मतलब यहाँ पर फार्मूला भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपसे कहा गया है बाय मेकिंग perfect Square या बाय कंप्लीटिंग द स्क्वायर, तो आपको वही मेथड अडॉप्ट करना पड़ेगा। पेन चला रहे हो, पेन हिला रहे हो केवल? नहीं, पेन पेन हिलाइए नहीं, पेन चलाइए। मेथड क्या बताया गया है फिर सुनिए, नहीं बना पा रहे हो सुनिए, ऐसा यहीं पे सुन लीजिए आप। सबसे पहले हमने क्या बताया कि आप कांस्टेंट टर्म को उधर ट्रांसफर कर दो, आप ट्रांसफर करो या ना करो कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, हम ट्रांसफर किए दे रहे हैं, तो आपने ट्रांसफर कर दिया। अब क्या बताया गया आपको, हटाना नहीं है, वन करना है। तो वन करने का तरीका क्या होता है, वन करने का तरीका क्या होता है, किससे इसको वन करना है ना, तो dividing both the side by two, एक एक स्टेप समझ लीजिएगा, dividing both the sides by two, तो ये क्या बन जाएगा, x square minus seven by two x is equal to minus three by two, divide कर दिया। अब एक्स का कोफिशिएंट क्या है, इसको आधा कर दीजिए, क्या बन जाएगा, इसको हाफ करें क्या बन जाएगा, तो adding both the sides by, देखो चूंकि माइनस सेवन बाई टू का स्क्वायर करोगे तो अल्टीमेटली आना तो फोर्टी नाइन बाई फोर ही है, ये ऐड कर दिए दोनों तरफ, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x square minus seven by two x plus forty nine by four is equal to minus three by two plus forty nine by four. देखिए हो सकता है कुछ बुक्स में माइनस यहाँ ना लिखा हो, क्योंकि उन्हें मालूम है स्क्वायर करना है तो पॉजिटिव ही आना है आपका। देखो ध्यान से, ये किस चीज़ का स्क्वायर लिखा हुआ है, जो आपने, एक मिनट, जिस चीज को आपने ऐड किया है ना, जिस चीज का स्क्वायर, उसी का होल स्क्वायर लिखा है। x minus seven by four का होल स्क्वायर लिखा है ये, हाँ सॉरी सॉरी सर, हाँ सेवन बाई टू का स्क्वायर लिखा हुआ है, ठीक है। क्योंकि ये स्टेप क्या लिखा है, देखो इसको लिखो सेवन बाई टू का स्क्वायर, माइनस मत लिखिएगा, माइनस लिखो कंफ्यूज हो जाओगे, क्योंकि जो बी हो जाएगा निगेटिव हो जाएगा। देखो ध्यान से, अगर यहां माइनस आप लिख रहे हो ना तो फिर यहां प्लस लिखना पड़ेगा, यहां माइनस ब्रैकेट में करना पड़ेगा। नहीं समझ मेरी बात? अगर मैं आपसे कहूं a प्लस माइनस बी का होल स्क्वायर, तो फॉर्मूला क्या लगेगा, A square plus minus B का square plus two into A into minus B, ऐसे लिखना पड़ेगा ना, क्योंकि वहां पर आपने फॉर्मूला प्लस का लगाया है और बी की जगह माइनस बी लिखा है, ये ध्यान रखिएगा। तो ये आपका x minus seven by two का होल स्क्वायर लिखा हुआ नहीं लिखा हुआ है? अब समझ में आई बात नहीं आई? इज इक्वल टू उधर क्या आएगा, उधर फोर ले लेंगे एलसीएम, तो आएगा माइनस का सिक्स प्लस का फोर्टी नाइन, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x minus seven by two to the whole square is equal to, ये कितना आएगा, forty three, forty three by four. जब आप स्क्वायर हटाएंगे, उधर स्क्वायर रूट लगाएंगे तो आएगा plus minus root forty three by whole two. अब एक बार पॉजिटिव साइन ले लो, taking positive sign, positive sign, तो ये क्या हो जाएगा, x minus seven by two is equal to plus forty three under root forty three by two, और जब x निकालेंगे तो इसको उधर प्लस में ले जाओगे तो root forty three plus seven by two whole by two है, ध्यान रखिएगा। एक x की वैल्यू ये आ गई। एक बार taking negative sign, negative sign, तो आएगा x minus seven by two is equal to minus root forty three whole by two, तो x की वैल्यू आएगी minus root forty three plus seven by two. तो इस प्रकार से you will get the two values of x by completing the square. ठीक है, एक और क्वेश्चन हम बताते हैं कंप्लीटिंग द स्क्वायर, इसके बाद हम Shri Dharacharya फार्मूले में आ जाएंगे। तरीका आप समझ में आया कि नहीं आया?
जैसे क्वेश्चन ले रहे हैं हम, रेंडमली कोई भी ले लो, रूट एक एग्जाम्पल लेते हैं, एक्सरसाइज का ही है, root two x square minus three x minus two root two is equal to zero. एक चीज और, अगर आप कहेंगे भाई ये जो कांस्टेंट टर्म है, इधर देखिए, इसको आप उधर ट्रांसफर कर रहे हो, ना करो तो मत करो। ना करने में एक दिक्कत करना है कि जो चीज़ आप दोनों तरफ प्लस कर रहे थे ना, वो यहाँ प्लस भी करोगे उतना ही माइनस भी करोगे, ठीक है। तो प्लस वाला जो होगा वो इसके साथ मर्ज हो जाएगा और माइनस वाला फिर उधर जाके शिफ्ट हो जाएगा। तो अल्टीमेटली जाना उसको उधर ही है, क्योंकि एक्स की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो बेहतर है ज़रा इसको करिए अपने आप, फिर देखते हैं हम कैसे करेंगे।
देखिए सबसे पहले क्या किया गया है, आप टैली करिएगा अपने से। सबसे पहले तो हमने कांस्टेंट को उधर शिफ्ट कर दिया है टू रूट टू को, फिर जैसा कि इसके कोफिशिएंट को वन करना था तो रूट टू से डिवाइड कर दिया हमने, तो ये हो गया x square minus three by root two x is equal to root two, cut जाएगा रूट टू। अब थ्री बाई रूट टू है, उसको हाफ किया तो three by two root two हो गया। देखो चूंकि स्क्वायर करना है इसलिए हमने यहाँ निगेटिव साइन नहीं लगाया, ध्यान रखिएगा। तो ये आ गया आपका नाइन बाई एट, इतना इधर प्लस किया, इधर इतना इधर प्लस किया, तो इधर आ गया x minus three by two root two का स्क्वायर लिखा जाएगा ये, और उधर जब एलसीएम लेंगे तो एट टू जार sixteen, sixteen plus nine twenty five by eight. अब स्क्वायर हटाइए यहाँ से, तो स्क्वायर हटाएंगे तो क्या आएगा, x minus three by two root two is equal to plus minus, जब यहाँ स्क्वायर रूट लगाओगे तो क्या आएगा, five by two root two, five by two under root two. अब एक बार पॉजिटिव साइन ले लो, taking positive sign, taking positive sign, तो आएगा x minus three by two root two is equal to five by two root two. तो x की वैल्यू निकालोगे तो आएगा five by two root two plus three by two root two, यानी कि eight by two root two. जैसा कि आपने पढ़ा है कि हमेशा डिनोमिनेटर को रेशनलाइज किया जाता है, तो हमने क्या किया, रूट टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, तो ऊपर आ गया eight root two by four, यानी कि two root two is your one of the value of x. ठीक है, तो ये तो पॉजिटिव साइन हो गया, नोट करिए इसको। आगे आएगा टेकिंग नेगेटिव साइन, तो यहाँ नेगेटिव हो गया, यहाँ नेगेटिव हो गया, यहाँ कितना आएगा। अब इसको सॉल्व करिए थोड़ा सा, तो ये जब सॉल्व करेंगे तो x की वैल्यू आएगी minus two by two root two, फिर रूट टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दोगे तो minus two root two by four हो जाएगा, तो माइनस का रूट टू बाई टू हो जाएगा। रूट के अंदर क्या लिखा हुआ है, तो ये जो b square minus four a c है, इसका एक निक नेम है। निक नेम जानते हो ना, निक नेम रखते हैं ना, वो टीचरों के नाम रख देते हैं, निक नेम रखते रखे होंगे। हमारा भी कोई ना कोई नाम बच्चों ने रखा होगा, रखा तो होगा ही, कुछ कुछ फिजिक्स से रखते हैं, कुछ हैबिट से रखते हैं, ठीक है, रखते हैं ना। हाँ, फिजिक्स से क्या रख सकते हैं वो तो मैं आइडिया लगा सकता हूँ, फिजिक्स से क्या रख सकते हैं वो मैं जान सकता हूँ, लेकिन अब हैबिट से क्या रखें वो जाने। खैर, इसका निक, इसको हम कैपिटल डी से इंडिकेट करते हैं और इसका निक नेम है डिस्क्रिमिनेंट, डिस्क्रिमिनेंट, ठीक है। तो ये इसका निक नेम है। तो अगर आपसे कहा जाए कोई quadratic equation दे दें, तो सबसे पहला काम तो ये है कि उस quadratic equation को आप कम, जो आपकी स्टैंडर्ड इक्वेशन होती है उसे कंपेयर करिए और डिस्क्रिमिनेंट निकालिए। जैसे मैं एक क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ, मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, four two x square minus five x plus three, two x square minus five x plus three is equal to zero. इन्होंने कहा find discriminant of this equation. तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप इसको by standard equation of quadratic क्या होती है, A x square plus b x plus c, उससे कंपेयर करेंगे। Comparing by, comparing by A x square plus b x plus c is equal to zero. यहां पर ए क्या आएगा, टू आएगा, बी क्या आएगा, माइनस फाइव आएगा, सी क्या आएगा, थ्री आएगा। आप कह रहे हैं आप डिस्क्रिमिनेंट निकालिए, तो डिस्क्रिमिनेंट क्या होता है, b square minus four a c, इसको कैपिटल डी से डिनोट करते हैं। तो बी स्क्वायर बोले तो माइनस फाइव का square minus four into a is two into three, तो आएगा twenty five minus twenty four, discriminant is one. तो ये डिस्क्रिमिनेंट निकालने का तरीका होता है। अब देखिए ये x की वैल्यू जो निकलती हैं, इन्हें रूट्स ऑफ द इक्वेशन भी कहते हैं, जीरोज ऑफ द इक्वेशन भी कहते हैं, या Solution कहते हैं, ठीक है। अब यहां पर जो रूट्स निकलेंगे वो कैसे निकलेंगे, उन रूट्स का नेचर कैसा होगा, वो डिसाइड कौन करता है, ये रूट वाली चीज डिसाइड करता है, ठीक है। यानी आपको कैसा रूट चाहिए, कैसा रूट मिलेगा, रूट बोले तो Solution, Solution मतलब एक्स की वैल्यू, वो कौन डिसाइड करेगा, डिस्क्रिमिनेंट डिसाइड करेगा। तो आप लिखिए नेचर ऑफ रूट्स, मतलब आपसे कहें without solving the equation find the nature of the roots. तो देखिए नेचर ऑफ द रूट्स कैसे निकालते हैं, जरा समझने की कोशिश करिएगा। पहला, पहले तो हम बात कर रहे हैं nature of the roots, nature of roots. देखिए पहली चीज, अगर रूट के अंदर की चीज ग्रेटर देन जीरो है, if b square minus four a c greater than zero है, मैं इक्वल की बात नहीं कर रहा हूं, केवल ग्रेटर की बात कर रहा हूं। देखो ग्रेटर देन जीरो का मतलब यहां पर टू थ्री फोर फोर की बात नहीं कर रहा हूं फिलहाल, चलिए मान लेते हैं two three four five six कुछ भी हो सकता है, ठीक है। मान लिया रूट थ्री आ गया, तो एक बार रूट, अगर रूट के अंदर पॉजिटिव वैल्यू है तो एक तो रूट्स रियल होंगे। रूट्स कैसे होंगे? रियल, यानी roots will be then roots will be real. Real समझ में आ गई बात? हर नंबर रियल होता है। One two three root two root five one by two one by three cube root of five fifth root, कुछ भी लिख दीजिएगा, बस एक शर्त है, रूट के अंदर निगेटिव नहीं आना चाहिए। रूट अगर निगेटिव है दैट इज इमेजिनरी, ठीक है। तो अगर ये ग्रेटर देन जीरो है तो रूट्स कैसे होंगे? रियल होंगे। एंड अब देखो माना रूट थ्री आ गया, तो एक वैल्यू लिखोगे minus b plus root three upon two a, एक लिखोगे minus b minus root three upon two a, तो रूट्स इक्वल होंगे कि अनइक्वल होंगे? एक जैसे होंगे, अलग अलग होंगे? तो अनइक्वल होंगे। तो रूट्स कैसे हो गए? रियल हो गए और अनइक्वल हो गए, ठीक है। दूसरी बात, अगर b square minus four a c zero आ गया तो रूट के अंदर जीरो भी तो रियल होता है ना, तो रूट्स रियल होंगे, रूट्स विल बी, ये शूट्स नहीं है रूट्स है, कंफ्यूज ना होना, रूट्स विल बी रियल। अब जरा समझिएगा, रूट के अंदर जीरो आ गया तो minus b plus zero upon two a, minus b minus zero upon two a, कैसे हो गए? इक्वल हो गए, रियल एंड इक्वल, यानी कि रियल दोनों केसेस में है, रियल जीरो होने पर भी है, ग्रेटर देन जीरो पे भी है। तीसरी बात, अगर b square minus four a c is less than zero बोले तो निगेटिव, तो roots will be imaginary. Roots कैसे होंगे? Will be imaginary. अब जरा देखिएगा, इमेजनरी तो आपने लिख लिया, आपको याद होगा हमने एक दिन शायद इसके बारे में कुछ डिस्कस किया था, कॉम्प्लेक्स बोला था हमने। देखिए चूंकि आप जिस स्टैंडर्ड के लिए कंपेयर तैयारी कर रहे हैं वहां पर आ सकता है। देखो अगर रूट के अंदर माइनस वन आ गया तो वैसे तो अर्थमेटिक कहती है ये इमेजनरी नंबर है, इसको हम लिखते हैं आई से। किसे लिखते हैं? आई। आई का मतलब होता है इमेजनरी, ये लैटिन भाषा का शब्द है, लैटिन बोला है हमने।
हाँ, तब भाषा समझिएगा। और लैटिन में आई का मतलब होता है आयोटा। क्या मतलब होता है? आयोटा। तो अच्छा, तो ये इमेजनरी नंबर हो गया। आप समझिएगा, जैसे आई एक इमेजनरी नंबर है और फाइव एक रियल नंबर है, ठीक है, और फाइव किसके साथ लिखा हुआ है? आई के साथ लिखा हुआ है। तो फाइव रियल नंबर होने के बाद भी इसका नाम क्या था? इमेजनरी पार्ट। क्या नाम था? इमेजनरी पार्ट, ठीक है। अब अगर कोई नंबर और है, मान लीजिए थ्री है और ये अकेला लिखा हुआ है, तो इसे कहते हैं रियल पार्ट, रियल पार्ट। और अगर दोनों को प्लस या माइनस कर दो, जोड़ दो, तो इसको कहते हैं जेड। यह है कॉम्प्लेक्स नंबर, कॉम्प्लेक्स नंबर। यानी अगर रियल पार्ट, रियल नंबर और इमेजिनरी नंबर को मिल जाए आपस में, तो जो नंबर बनता है उसे कॉम्प्लेक्स कहते हैं। तो आप इमेजिनरी न लिख करके इसको कॉम्प्लेक्स भी लिख सकते हैं। ये टेंथ में नहीं बताया जाएगा, लेकिन किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। उन्होंने कहा कि find the nature of the roots, और B square minus four C negative आ रहा है। अब निगेटिव में आपको पढ़ाया गया इमेजनरी, क्या पढ़ाया गया? इमेजनरी। अब आप ढूंढ रहे हैं इमेजनरी और इमेजनरी वर्ड है नहीं उसमें, तो आप दस बार हमको जो है बुरा भला कहोगे, क्या बता दिया नालायक ने, ये तो वर्ड ही है इसमें नहीं, पता नहीं क्या पढ़ा रहा था। तो वहाँ कॉम्प्लेक्स भी आ सकता है। तो कॉम्प्लेक्स का मतलब इसमें इमेजनरी पार्ट है, ये विजिबल है, तो ये कॉम्प्लेक्स भी हो सकता है, ठीक है। नोट कर लिया। अब इसको फिर हम बताने जा रहे हैं, थोड़ा और इसको बढ़ाने जा रहे हैं। देखिए ये पूरा नोट कर लिया ना यहां से। अब नंबर फोर लिखिएगा। नंबर फोर में क्या लिखना जरा समझिएगा। एक और नाम बढ़ गया। देखिए नंबर फोर में हम क्या बता रहे हैं, B square minus four C क्या है, ग्रेटर देन जीरो भी है एंड अब perfect Square नंबर है। Perfect square number, perfect square number बोले तो जिसका अंडर रूट कंप्लीट निकल जाता है, जैसे 49 है, 64 है, तो देखिए रूट गायब हो जाएगा ना, रूट नहीं गायब हो जाएगा। तो रूट्स कैसे होंगे, रियल होंगे, अनइक्वल होंगे एंड रेशनल होंगे। कैसे होंगे, रेशनल भी आएंगे, मतलब रियल तो होंगे होंगे, अनइक्वल भी होंगे, लेकिन रूट गायब हो चुका होगा। और जिसमें रूट नहीं होता है उसको हम क्या कहते हैं, रेशनल कहते हैं, ठीक है। तो ये रेशनल भी होंगे, ठीक है। फिफ्थ नंबर लिखिएगा, इसी को बढ़ा रहे हैं फिफ्थ नंबर।
अगर ये नॉट perfect square है तो रूट नहीं गायब होगा, तो कैसा नंबर हो जाएगा? इरेशनल नंबर होगा। तो रूट्स रियल होंगे, अनइक्वल होंगे एंड इरेशनल होंगे। तो समझ में आ गई बात?